नमस्कार, capital tv देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। ब्रेकिंग नाउ में बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, दिल्ली में जल संकट की समस्या लगातार बढ़ती जा रही है। एक तरफ लोगों का पानी के बिना जीना मुहाल है, काफी ज्यादा दिक्कतें पानी ना मिलने की वजह से आ रही है, तो दूसरी तरफ अब इस पूरे मामले को लेकर, जल संकट को लेकर राजनीति भी बढ़ती जा रही है। जहां एक तरफ Congress पार्टी भी लगातार हमलावर है, तो वहीं बीजेपी की तरफ से आज लगातार दूसरे दिन भी प्रदर्शन किया गया। तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं, जरा देखिए। और ये प्रदर्शन सिर्फ एक जगह नहीं बल्कि बावन विधानसभा क्षेत्रों में बीजेपी की तरफ से किया गया है। matka phod विरोध प्रदर्शन जारी है और लगातार केजरीवाल सरकार पर यह आरोप लगाए जा रहे हैं कि जिसने 24 घंटे के भीतर पानी की समस्या का निदान करने का वादा किया था, उसके इस्तीफे की मांग की जा रही है। तो राजनीति भी जबरदस्त हो रही है, कैसे समस्या जो है बढ़ती जा रही है, तमाम बड़ी अपडेट आपको बताएंगे। मेरे साथ जुड़े हैं capital tv के editor in chief doctor Manish Kumar. ये विरोध प्रदर्शन जिस तरह से हो रहा है, इससे कुछ होना है क्या? क्योंकि एक तरफ Aam Aadmi Party कह रही है कि ये सब बीजेपी के द्वारा प्रायोजित है।
देखिए, दिल्ली में Water Crisis है, प्रॉब्लम है, सरकार को इस प्रॉब्लम का निदान करना है, यही उसका दायित्व है। लेकिन जिसके ऊपर यह दायित्व है, जिसका, जिसको इसका सोल्यूशन निकालना है, वो तो तिहाड़ में बैठा हुआ है। दिल्ली का Chief Minister तिहाड़ी है, तो सोल्यूशन कहां से निकलेगा? और ये देखिए प्रोटेस्ट चल रहा है, क्या लिखा हुआ है, ये अच्छा लगता है इस तरह का पोस्टर? दिल्ली की जनता तीन तीन बार चुन करके भेजी है जिस आदमी को, उसके लिए कहा, क्या, क्या कहा जा रहा है कि केजरीवाल पानी चोर है। तो पानी चोर, पानी चोर बताया जा रहा है केजरीवाल को। और कहाँ चोरी हो रही है, क्यों चोरी हो रही है, और इसको लेकर के Aam Aadmi Party पूरी तरीके से बैकफुट पर चली गई है। और इसलिए केजरीवाल का इस्तीफा होना जरूरी है। केजरीवाल इस्तीफा देगा तब कोई मुख्यमंत्री बनेगा, तब ये प्रॉब्लम सॉल्व हो सकता है। अदरवाइज सब इधर से उधर चीजों को लटकाते और भटकाते रहेंगे। अब क्या हो रहा है भाई, Aam Aadmi Party तो झूठ बोलने में उस्ताद है। एक नई थ्योरी लेकर के आ गए कि तीन स्टेप में तीन तरह की साजिशें रची जा रही है दिल्ली को प्यासा रखने के लिए, और Bharatiya Janata Party इसके लिए जिम्मेदार है। भाई तीन स्टेप में जो आपने समझाया, तीन स्टेप में आपका ही प्लान था कि हम तो कामचोर हैं, नकारे हैं, पूरी तरीके से काहिल है, हमसे तो कोई सोल्यूशन निकलेगा नहीं, तो एक काम करते हैं, पहले से ही कुछ ऐसा तरीका अपना के रखते हैं, स्टेप नंबर वन टू थ्री, और तीनों के तीनों स्टेप में जो है केजरीवाल, Aam Aadmi Party, उसके चट्टे बट्टे वो फेल हो गए। स्टेप नंबर वन क्या, हरियाणा नहीं दे रहा है। भाई हरियाणा पानी नहीं दे रहा है, ये हरियाणा की जिम्मेदारी है। तुम दस साल से सोए हुए थे भाई, आप दिल्ली के लिए रिस्पॉन्सिबल हो कि ये कटोरा लेके भीख मांगने के लिए आपको यहाँ पे सरकार बनाने के लिए भेजा है। कभी हरियाणा का प्रॉब्लम है, अभी तो पंजाब में इनकी सरकार है, जब तक सरकार नहीं थी तो ये पंजाब वाले हरियाणा वाले पैसा नहीं दे रहे हैं। उसमें Congress पार्टी को भी लपेट लेते थे ये लोग, अब Congress पार्टी भी विरोध कर रही है, वो भी मटका फोड़ रही है। अब उसके चक्कर में ये लोग चले गए Supreme Court, कि Supreme Court से एक सेंटेंस मिल जाता ना इनको, एक सेंटेंस, एक वाक्य कि हरियाणा क्यों पानी आप रोक रहे हैं, पानी जो है सुचारू रूप से आना चाहिए। लेकिन हुआ क्या वहां? वहां यह हुआ कि मालूम चला कि हरियाणा हरियाणा वाले पानी को पास करने के लिए जिम्मेदार थे, पानी आना था हिमाचल से, हिमाचल से पानी नहीं आया और जज साहब भी नाराज। Aam Aadmi Party का ये जो स्टेप नंबर वन कि हरियाणा पानी रोक रहा है वो फेल हो गया। फेल इस प्रकार से हो गया क्योंकि हिमाचल से पानी आया ही नहीं तो फिर हरियाणा का कोई रोल ही नहीं था। अब खिसियाई बिल्ली खंबा नोचे, ये कहने लग गए कि भाई नहीं हमको पानी की जरूरत है ये। और ऊपर से क्या हुआ, आज तक वालों ने, न्यूज नेशन वालों ने, दो तीन चैनल जो है वो मुनाक बराज के ऊपर चले गए और वहां से दिखा दिया कि देखिए दिल्ली को जरूरत होती है एक हजार उनचास क्यूसेक वाटर का और सप्लाई कितना हो रहा है हरियाणा बॉर्डर से दिल्ली की तरफ तेईस सौ पचास क्यूसेक का, माने डबल से भी ज्यादा।
जी जी।
लेकिन वो पानी तो नदी की पानी है, उसको तो फिर आपको वाटर ट्रीटमेंट प्लांट में लेकर के जाना होगा। वाटर ट्रीटमेंट प्लांट की कैपेसिटी क्या है? आपके पास इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है। मूल बात आप समझ लीजिए, पानी की कमी नहीं है, पानी है, लेकिन पानी को कैसे मैनेज किया जाए, लीकेज कैसे खत्म किया जाए, ये इनकी काहिली है। दस साल में ये सिस्टम नहीं बना सके।
लेकिन इस मैनेज करने का वादा तो केजरीवाल करते थे ना, कहते थे कि 24 घंटे के भीतर जो पानी की समस्या है उसे खत्म कर दिया जाएगा, और इसी वादे के खिलाफ अभी बीजेपी जो है लगातार प्रोटेस्ट कर रही है और वो यही कह रही है कि अब इस्तीफा देने का वक्त आ गया है, आप चुपचाप इस्तीफा दे दीजिए।
बिल्कुल इस्तीफा लेना चाहिए, बिना इस्तीफा के, क्योंकि झूठ बोलने की भी हद होती है। क्या प्रॉमिस कर रहा था ये? ये हर चुनाव में एक ही प्रॉमिस करता है कि दिल्ली को चौबीस घंटे पानी दूंगा, हर घर तक नल पहुंचाऊंगा और 24 घंटे सिर्फ पानी ही नहीं दूंगा, पानी इतना स्वच्छ दूंगा कि आप उस टोटी में ही मुंह लगा करके पानी पी सकते हैं। बिसलरी और जो मिनरल वाटर आता है उससे भी साफ पानी दूंगा। ये है तिहाड़ी केजरीवाल का, का वादा। और अभी ये क्या देखिए तस्वीर, ये दिल्ली ऐ-, ऐसी, ऐसी तस्वीर तो देश के किसी भी बिल्कुल बैकवर्ड इलाके से भी नहीं आती है। ये आपका वाटर मैनेजमेंट है। तो स्टेप नंबर वन कि हरियाणा जो नहीं दे रहा है तो वो एक खत्म। फिर जब Supreme Court में मसला गया तो उससे पूछा गया कि भाई ये टैंकर माफिया, क्योंकि मैनेजमेंट का वहां सवाल उठ गया कि हमने भी रिपोर्ट्स देखी, पानी आ रहा है, पानी गायब कहाँ हो जा रहा है, टैंकर माफिया के ऊपर आपने कोई एक्शन लिया? तो इन्होंने कह दिया भाई हम एक्शन नहीं ले सकते। फिर उसके बाद स्टेप नंबर टू जो Aam Aadmi Party ने खेल शुरू किया, Supreme Court से मुंह की खानी पड़ी, वहां दाल नहीं गली, तो फिर इन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया। क्या कहा कि सोनिया विहार से साउथ दिल्ली की तरफ जो पाइपलाइन जाती है, जो हम वाटर ट्रीटमेंट करके हम साउथ दिल्ली के लिए जो पानी भेजते हैं, उसमें ही ये बीजेपी वाले ने जो है पाइप काट दिया। अरे गजब भाई, पाइप काट दिया, उसकी तस्वीर होगी, लीकेज हो रहा होगा, क्या कटा नहीं कटा, बारह वोल्ट जो है उन्होंने ढीला कर दिए। भाई ये सारी बहानेबाजी।
आरोप और बहानेबाजी तो रोज लगाए जाते हैं। आज सुबह संजय सिंह ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस किया और वो कह रहे हैं कि कोई घोटाला नहीं है पानी में, जो Congress पार्टी की तरफ से आरोप लगाया जा रहा है। कह रहे हैं एक नया घोटाला लाने की कोशिश कर रहे हैं और ये जो पानी की संकट है ये भी नहीं है, सब कुछ बीजेपी के द्वारा द्वारा प्रायोजित है।
भाई बीजेपी तो सीन में नहीं है इस घोटाले में। वो आप जिसके साथ मिलकर चुनाव लड़ रहे थे, जिसके दरवाजे पे गुलामी करने के लिए जाते हैं ये संजय सिंह, ये तो Congress पार्टी के तरफ से लगाया गया आरोप है कि सत्रह हजार पांच सौ पचहत्तर करोड़ रुपए का दिल्ली जल बोर्ड में घोटाला हुआ है और उस घोटाले का हिस्सा ये भी है कि कैसे उस पैसे का जो है इस्तेमाल आप फैसिलिटेट करते हो इलीगल सप्लाई में, मने वो जो टैंकर माफिया है उसके साथ मिलके जो लीकेजेस जो है, पानी जो लीक कर रहा है, वो बाकायदा रिपोर्ट दिया गया कि कैसे पिछले तीन साल में Aam Aadmi Party के काबिल नेताओं और काबिल प्रशासन के नाक के नीचे जो लीकेज है वो अट्ठारह परसेंट ज़्यादा हो गया। ये सारी चीज़ें यहाँ बीजेपी का तो कोई सीन नहीं है, ये तो Congress पार्टी ने आरोप लगाए हैं, Congress पार्टी ने लिख करके सीवीसी को दिया है, Congress पार्टी ये चाह रही है कि भाई ये जांच करे, Congress पार्टी ये कह रही है कि केजरीवाल जो है वो पानी चोर है। तो ये तो Congress पार्टी, वो तो बीजेपी, बीजेपी क्या कर रहा है संजय सिंह?
अब स्टेप नंबर थ्री, जब ये भी आप साबित नहीं कर पाए, जब कुछ नहीं कर पाए, तब आप ये कह रहे हो कि भाई देखिए ये लोग जो है उद्दंडता पे आ गए हैं, उपद्रव मचा रहे हैं, ऑफिस में तोड़फोड़ कर रहे हैं। देखिए
वो कह रहे हैं कि हमें झुकाने की कोशिश की जा रही है।
भाई, अब तुमको ये झुकाना नहीं झुकाना, भाई मुझे तो एक बात समझ में नहीं आती। ये इस तरह की भाषा, ये दंभ और अहंकार, मुझे एक बात बता दे, आपका सिर ऊंचा हो जाएगा, सारे लोग आपको सलाम करेंगे अगर वाटर क्राइसिस का निदान आप कर दिए होते। भाई तुम्हारा तो सिर तब झुक गया जब लोग पाइप ले ले करके दौड़ दौड़ करके माताएं महिलाएं जो है वो पानी टैंकर के पीछे जिस तरह से लूटपाट हो रहा है, वो प्यासे जो लोग हैं, नाले से भी गंदा पानी जो जिनके टैप में आ रहा है, जिनको पानी नहीं मिल रहा है, वो जो रो रही हैं, जो परेशान हो रही हैं, वो देख करके तुम्हारा सर झुक जाना चाहिए। इसके लिए बीजेपी की आवश्यकता नहीं है। और सर ऊपर करना है तो इसका कोई इलाज करो। ये टोपी पहनाना कि भाई ये तो हरियाणा वाले नहीं दे रहे, तो पंजाब वाले नहीं कर रहे, तो यूपी वाले नहीं कर रहे, बीजेपी वाले नहीं कर रहे, कांग्रेस, हर चीज में आप अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी दूसरे के सर पे डालने का ये जो आदत है, ये बताता है कि तुम्हारे सर को झुकाने का किसी को आवश्यकता ही नहीं है। आपका सर वैसे ही झुका हुआ है। और एक Chief Minister है जो तिहाड़ जेल के अंदर बंद है और वो इस्तीफा देने का नाम ही नहीं ले रहा। भाई सारे फैसले तो वही करेगा, जो फैसला करने वाला है वही नदारत है, तो इससे तो कोई उम्मीद नहीं की जा सकती। तो ये matka phod अभी चलेगा। अब जैसे ही बारिश हो जाएगी, पानी आ जाएगा, फिर केजरीवाल कहेंगे, उसकी पार्टी कहेंगे देखिए अब हम जो है पानी का प्रॉब्लम हमने सॉल्व कर दिया।
जी, धन्यवाद सर जानकारी के लिए। तो वाकई में, और सबसे बड़ी बात यह है कि ये कोई पहली बार नहीं है, इससे पहले भी हर साल ऐसे पानी की समस्या आती रहती है, लेकिन इस पानी की समस्या से निदान दिलाना Arvind Kejriwal की बस की बात नहीं है। और यही वजह है कि लगातार Arvind Kejriwal को लेकर सवाल खड़े हो रहे हैं, दिल्ली सरकार को लेकर सवाल खड़े हो रहे हैं, लेकिन अब तक पानी की समस्या का कोई भी समाधान नहीं हो पाया है। और इसी को लेकर राजनीति भी शुरू हो गई है। बीजेपी का कहना है कि Arvind Kejriwal को अब इस्तीफा दे देना चाहिए। इस बड़ी खबर में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन रवि के साथ मैं पूजा, capital tv.